स्वागत है आप सभी का डेली करंट अफेयर के आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ चुनिंदा क्वेश्चन और आंसर्स लेकर आए हैं, तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, विकीलीक्स के संस्थापक जूलियस असांजे किस देश के नागरिक हैं? विकीलीक्स के संस्थापक जूलियस असांजे किस देश के नागरिक हैं? Option A Australia, B America, C France और डी जर्मनी। इसका सही आंसर है दोस्तों ए ऑस्ट्रेलिया। दोस्तों विकीलीक्स के संस्थापक जूलियस असांजे ऑस्ट्रेलिया के नागरिक हैं। हाल ही में विकीलीक्स के संस्थापक जूलियस असांजे को ब्रिटिश अदालत ने 50 सप्ताह कैद की सजा सुनाई थी। उन्हें यह सजा जमानत का पालन न करने के लिए दी गई थी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में सेबी ने किस स्टॉक एक्सचेंज पर 6 महीने का प्रतिबंध लगाया? हाल ही में सेबी ने किस स्टॉक एक्सचेंज पर 6 महीने का प्रतिबंध लगाया है? A BSE, B National Stock Exchange, C New York Stock Exchange और डी कोलंबो स्टॉक एक्सचेंज। इसका सही आंसर है बी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। हाल ही में सेबी यानी कि Security and Exchange Board of India ने राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज पर 6 महीने की पाबंदी लगा दी है। सेबी ने राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज को निवेशकों के 625 करोड़ रुपए वापस करने का आदेश भी दिया है। इस राशि पर 2014 से 12% की दर से सालाना ब्याज देना होगा। ये आदेश राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की को-लोकेशन फैसिलिटी में खामियों के कारण दिया गया है। अगला क्वेश्चन, मामलुह गुफा किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 3, मामलुह गुफा किस राज्य में स्थित है? A Nagaland, B Manipur, C Meghalaya और डी ओडिशा। इसका सही आंसर है दोस्तों सी मेघालय। मामलुह गुफा मेघालय में स्थित है। हाल ही में Geological Survey of India North Eastern Region ने 2 जियोलॉजिकल डिस्प्ले बोर्ड स्थापित किए हैं। इसका उद्देश्य पर्यटकों में इस स्थान के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है। ये दो बोर्ड मेघालय के ईस्ट खासी हिल जिले के मामलुह गुफा तथा थेरिया घाट सोभर में स्थापित किए गए हैं। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किस शहर में 8वीं Asian youth women handball championship का आयोजन किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर 4, राजस्थान के किस शहर में 8वीं Asian youth women handball championship का आयोजन किया जाएगा? Option A Kota, B Udaipur, C Jodhpur और डी जयपुर।
इसका सही आंसर है डी जयपुर। दोस्तों, राजस्थान के जयपुर में आठवीं Asian youth women handball championship का आयोजन किया जाएगा। इस प्रतियोगिता में 10 टीमें हिस्सा लेंगी। इसमें पिछले वर्ष की डिफेंडिंग चैंपियन दक्षिण कोरिया भी शामिल है। इस प्रतियोगिता का आयोजन पहली बार जयपुर में 21 से 30 अगस्त के बीच में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, WAPCOS का मुख्यालय किस स्थान पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर पाँच, WAPCOS का मुख्यालय किस स्थान पर स्थित है? Option A New Delhi, option B Jaipur, option C Jaisalmer और ऑप्शन डी अजमेर। दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। हाल ही में dredging corporation of India limited यानी कि DCIL ने हाल ही में water and water power consultancy services India limited यानी कि WAPCOS के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे प्रदान किया गया? हाल ही में फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे प्रदान किया गया? A Ravishankar, B A S Kiran Kumar, C J R D Tata और डी जुबिन मेहता। हाल ही में फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे प्रदान किया गया? A Ravishankar, B A S Kiran Kumar, C J R D Tata और डी जुबिन मेहता। इसका सही आंसर है B A S Kiran Kumar. हाल ही में इसरो के पूर्व चेयरमैन ए एस किरण कुमार को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान किया गया। उन्हें यह सम्मान भारत फ्रांस अंतरिक्ष सहयोग के लिए दिया गया है। ए एस किरण कुमार 2015 से 2018 के बीच इसरो के अध्यक्ष रहे हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, किस भारतीय पहलवान ने अली अलीएव कुश्ती प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता? किस भारतीय पहलवान ने अली अलीएव कुश्ती प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता? Option A Sushil Kumar, B Bajrang Punia, C Hardeep Singh और डी योगेश्वर दत्त। इसका सही आंसर है बी बजरंग पूनिया। दोस्तों, भारत के स्टार पहलवान बजरंग पूनिया ने अली अलीएव कुश्ती प्रतियोगिता में बहुत ही शानदार प्रदर्शन करते हुए स्वर्ण पदक जीता है। इसके साथ ही बजरंग पूनिया अली अलीएव प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। बजरंग पूनिया ने फाइनल में पैंसठ किलोग्राम का भार वर्ग में फ्रीस्टाइल में रूस के विक्टर रस्सादीन को पराजित किया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, 2018-19 में भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा रहा?
2018-19 में भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा रहा? A Saudi Arab, B Kuwait, C Iran और डी इराक। इसका सही आंसर है दोस्तों डी इराक। दोस्तों 2018-19 में भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता देश इराक रहा। इराक से सबसे ज्यादा 2018-19 में कच्चे तेल की आपूर्ति की गई। इराक ने भारत को 2018-19 में छियालीस पॉइंट इकसठ परसेंट मिलियन टन कच्चे तेल का निर्यात किया है। ये पिछले वर्ष के मुकाबले दो परसेंट ज्यादा है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में केंद्रीय रक्षा मंत्रालय ने रूस से किस हेलीकॉप्टर को खरीदे जाने की मंजूरी दी है? हाल ही में केंद्रीय रक्षा मंत्रालय ने रूस से किस हेलीकॉप्टर को खरीदने की मंजूरी दी है? Option A Kamov thirty one, option B Kamov twenty seven, option C Kamov fifty two और ऑप्शन डी कामोव 62। इसका सही आंसर है ए कामोव 31। दोस्तों केंद्रीय रक्षा मंत्रालय ने रूस से 10 कामोव 31 हेलीकॉप्टर खरीदे जाने के लिए प्रस्ताव पर मंजूरी दे दी है। ये 10 हेलीकॉप्टर 3600 करोड़ रुपए में खरीदे जाएंगे। ये हेलीकॉप्टर भारतीय नौसेना के लिए खरीदे जाएंगे। ये निर्णय रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में रक्षा अधिग्रहण परिषद की बैठक में लिया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10, निम्न में से किसने इजराइल के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली? निम्न में से किसने इजराइल के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? Option A Sarah Netanyahu, B Benjamin Netanyahu, C Mahmoud Abbas और डी बेनी गंज। इसका सही आंसर है बी बेंजामिन नेतन्याहू। दोस्तों बेंजामिन नेतन्याहू ने 9 अप्रैल को इजराइल के प्रधानमंत्री चुनावों में जीत हासिल की है। तो ये था 4 मई 2019 का करंट अफेयर।